Hello guys, welcome back to my channel Trading Lens. तो चलिए कल के पांच स्टॉक के बारे में बात करते हैं जिस पर कल के दिन हम ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो फर्स्ट है हमारा Kotak Bank. तो Kotak Bank में आप यहाँ पे देखेंगे इसने क्या किया है, इस पॉइंट के आसपास यहाँ पे इसने एक इनसाइड कैंडल बनाई है यहाँ पे। तो हमें इस इनसाइड कैंडल के बेसिस पे ट्रेड करना है। इसमें हम क्या कर सकते हैं, अगर ये ऊपर की साइड में ब्रेक करेगी ये वाली कैंडल, तब हम बाइंग साइड में एक ट्रेड प्लान करेंगे। वैसे यहाँ पे बाइंग साइड में कोई आपको इमीडिएट सपोर्ट दिख नहीं रहा है, यहाँ जो सपोर्ट है वो इससे अभी बिलो है इस पॉइंट से। तो जो आपकी बाइंग की ट्रेड रहेगी उसमें आपका स्ट्रिक्ट एसएल रहेगा और स्मॉलर टारगेट रहेगा। ओके, बट अगर ये डाउन साइड में ब्रेक करता है तो हम उसमें एक बड़ा टारगेट अचीव करने की कोशिश कर सकते हैं। तो स्मॉल टाइम फ्रेम में दिखाता हूँ मैं किस तरीके से हमें ट्रेड इस पर प्लान करनी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारी जो बाइंग की ट्रेड बनेगी वो इस पॉइंट के ऊपर बनेगी जो हमारा आता है 1833 के ऊपर। ओके, और जो सेलिंग की ट्रेड बनेगी वो हम इस पॉइंट के नीचे बना सकते हैं अपनी, जो कि क्लोजिंग प्राइस से जस्ट फोर पॉइंट बिलो है। तो जैसे ही इस पॉइंट के नीचे कोई भी फिफ्टी मिनट की कैंडल क्लोज करेगा तब हम उस पर एक सेलिंग की ट्रेड बनाएंगे और जो हमारा एसएल बनेगा वो सिर्फ इसी क्लोजिंग प्राइस का ही हम रखेंगे फोर पॉइंट का। ओके, जब ये क्लोज कर देगा, अगर ऊपर आके हमारा एसएल हिट कर देता तब हम इसको इग्नोर कर देंगे और कोई भी इसमें री एंट्री नहीं करनी हमें अगर एसएल हिट हो जाता तब, क्योंकि अगर इसको यहाँ से नीचे जाना होगा तो आपका जो चार पॉइंट का एसएल है वही सफिशिएंट है हमें one ratio three two four देने के लिए। ओके, नेक्स्ट है हमारा HDFC Life. तो HDFC Life में आप यहाँ पे देखोगे डेली टाइम फ्रेम में, ये देखिए इसने भी क्या किया है, सिमिलर ही इनसाइड कैंडल बनाई है, बट यहाँ पे आपको एक दिख रहा होगा ये सपोर्ट है, इसको मल्टीपल टाइम ये टेस्ट कर चुका है यहाँ पे, तो इसके ब्रेकडाउन होने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं। तो हम इस पे ब्रेकडाउन के बेसिस पे ही ट्रेड करेंगे, क्योंकि अगर ये ऊपर की साइड ब्रेक करेगा तब भी इसमें मोमेंटम आ सकता है, बट हमें यहाँ पे सेटअप क्या दिख रहा है कि नीचे हम प्राइस एक्शन के बेसिस पे भी ले रहे हैं इस पर ट्रेड। ये एक सपोर्ट है, अगर ये इसको ब्रेक करेगा तो एक अच्छा मोमेंटम ये दे सकता है। तो हमें जो इस पर बाइंग की ट्रेड बनेगी हम उसको इग्नोर करेंगे और जो सेलिंग की ट्रेड बनेगी हम उसको प्रीफर करेंगे। ओके, तो स्मॉल टाइम फ्रेम में दिखाता हूँ कि हमारी एंट्री किस तरीके से बनेगी। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो हमारी जो एंट्री बनेगी इस पॉइंट के नीचे ही बनेगी। हम उस पर फिफ्टी मिनट की कैंडल क्लोजिंग का वेट करेंगे 574 के नीचे। ओके, और जैसे इसके नीचे कोई भी फिफ्टी मिनट की कैंडल क्लोज करेगा तब हम उस पर सिर्फ फोर टू फाइव पॉइंट का हमारा एसएल बनेगा और वन रेशो टू हमारा इस पर मिनिमम टारगेट आएगा। बट अगर ये डायरेक्टली इसको ब्रेक डाउन कर देता है तो जो आपका फोर टू फाइव पॉइंट का एसएल रहेगा उसको इमीडिएटली कॉस्ट पे ला के रख देना है, जैसे ही हमें वन रेशो वन मिल जाएगा। ओके, क्योंकि ये इमीडिएटली रिवर्स भी आ सकता है उस केस में। यहाँ पे क्या होगा, जैसे यहाँ पे मोमेंटम आया है, फिर जब ये इसको नीचे ब्रेक डाउन करेगा तो वहाँ पे रिट्रेसमेंट करने के लिए ज़रूर आएगा। तो मे बी चांसेस यही हैं कि आपका ये एसएल हिट कर दे, बट इससे बचने के लिए आपको वन रेशो वन के बाद एसएल को कॉस्ट पे ला के रख देना है, ताकि अगर वो हिट करेगा तो आपका कोई लॉस नहीं होगा उसमें, और अगर वो कंटिन्यू निकलता है तो आपका एक बड़ा प्रॉफिट भी इसमें बन जाएगा। नेक्स्ट है हमारा इसमें Jindal Steel, तो Jindal Steel को अगर डेली टाइम फ्रेम में देखोगे तो ये देखिए इसने क्या किया है यहाँ पे, ये एक सपोर्ट जोन के आसपास है, तो यहाँ पे हम इसके ब्रेकडाउन पे ट्रेड करने वाले हैं। इसमें हमें हमारी कोई भी बाइंग की ट्रेड नहीं बनेगी। तो आपको अगर स्मॉलर टाइम फ्रेम में दिखाऊंगा तो हम किस पॉइंट पे ट्रेड लेंगे और हमारा क्या एसएल बनेगा। तो आप यहाँ पे देखेंगे ये एक सपोर्ट जोन है, इसको ये कई बार यहाँ पे मल्टीपल टाइम ये टेस्ट कर चुका है। तो ये जो हमारा सपोर्ट लेवल आता है ये आता है फाइव थर्टी एट का। इसके नीचे हमें कोई भी फिफ्टीन मिनट की कैंडल क्लोजिंग का ही वेट करना है। और जैसे ही इसके नीचे अगर कोई कैंडल क्लोज मिल जाती है तो वो जो लास्ट वाली कैंडल होगी उसका हाई का हम ऐसा लगाएंगे और हमारा इस पर वन रेशो टू या फिर वन रेशो थ्री तक का टारगेट हम अचीव कर सकते हैं इसमें। क्योंकि जब ये इसको डायरेक्टली ब्रेक ब्रेक डाउन करेगा तो यहाँ पे ये जो इसने जोन बनाया हुआ है इसका डबल या फिर ट्रिपल आपको देखने के लिए मिलेगा डाउन साइड में। तो इसमें जो वन रेशो थ्री है हमें ईजिली मिल जाएगा। तो नेक्स्ट है हमारा Apollo hospital. तो Apollo hospital को अगर डेली टाइम फ्रेम में देखोगे आप तो ये देखिए यहाँ पे इसने क्या किया है, यहाँ पे इसने बाइंग मोमेंटम दिखाया है। यहाँ से सपोर्ट लेवल था एक, जो प्रीवियस सपोर्ट था उसी के आसपास से इसने बाइंग मोमेंटम दिखाया है और यहाँ पे एक डोजी कैंडल बनाई है। तो डोजी कैंडल क्या होती है, अगर ये डोजी बनी है तो मे बी ये कंटिन्यू करेगा यहाँ पे, अदरवाइज़ ये नीचे की तरफ आ जाएगा। तो हम हमें दोनों के लिए रेडी रहना है इसमें। तो फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में देखते हैं कि हमें किस तरीके से इस पर प्लान करना है। तो हमारी जो ट्रेड बनेगी इस डोजी का, ये जो डोजी कैंडल का ये जो लो है इसके नीचे हम सेलिंग करेंगे और इसके हाई के ऊपर हम इस पर बाइंग की पोजीशन बनाएंगे। तो हमें बस ये वेट करना है कि इस साइड ये ब्रेक करता है, किसी भी साइड हमें फिफ्टीन मिनट की कैंडल क्लोजिंग का वेट करना है और वो जो कैंडल बनेगी अगर इस तरीके से बनेगी तो उसके हाई का हम ऐसा लगाएंगे और अगर ये नीचे की तरफ बनेगी तो नीचे के लो का हम ऐसा लगाएंगे और उसी का हम वन रेशो टू के अकॉर्डिंग टारगेट रखेंगे। दोनों साइड हमें दोनों साइड में वन रेशो टू से ज़्यादा इसमें एक्सपेक्ट नहीं करना, क्योंकि ये एक फाइनल यहाँ पे मोमेंटम आ चुका है। तो जब अगर ये ऊपर की तरफ मोमेंटम आएगा तो वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होगा और नीचे की तरफ आएगा तो ये एक सपोर्ट का काम करेंगे इस साइड में। ओके, तो इसीलिए आपको वन रेशो टू से ज़्यादा इसमें एक्सपेक्ट नहीं करना है। नेक्स्ट है हमारा Wipro. तो Wipro को आप यहाँ पे देखेंगे तो इसने क्या किया है, इसी जोन के आसपास ये बहुत टाइम से रुका हुआ है और यहाँ पे इसने बाइंग मोमेंटम दिखाया था, बट ये यहाँ से फिर से रिजेक्शन खा के नीचे की तरफ आ गया है। और यहाँ पे ये वाला जो सपोर्ट है यहाँ से ये ऊपर की तरफ भी बाउंस कर सकता है, अदरवाइज इसको डायरेक्टली ये ब्रेक डाउन कर सकता है नीचे की तरफ, तो ये वाले लेवल को ये टेस्ट करेगा। तो अगर हम स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखेंगे तो हमें इस पर दोनों के लिए रेडी रहना है और दोनों के लिए रेडी होने के लिए हमारी एक ये वाला जो स्विंग है इसके ऊपर हम कोई भी फिफ्टीन मिनट की कैंडल क्लोजिंग के बाद एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं और हमारा उस पर जो टारगेट आएगा वो हम इस लेवल का रखेंगे। सबसे पहले ये वाला जो स्विंग है और उसके बाद ये वाला, ठीक है। और इसमें जो हमारा एसएल बनेगा वन पॉइंट का हमारा एसएल आएगा, इसके क्रॉस होने के बाद ही हम इसे पोजीशन बनाएंगे। और सेलिंग की ट्रेड हमारी तभी बनेगी, ये डायरेक्टली इस स्विंग के नीचे पहले गैप गैप डाउन खुलना चाहिए और ये जो ग्रीन कैंडल बनाई है इसके लो के नीचे उस कैंडल का क्लोजिंग होनी चाहिए। अगर वो ऐसा होता है, इसमें सेटअप बनता है इस तरीके से, तभी हमें सेलिंग की ट्रेड इस पर प्लान करनी है, अदरवाइज हमें सेलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको इग्नोर करना है, क्योंकि ये तीन चार दिन से इसी जोन के आसपास है, तो मे बी इसके ऊपर ब्रेक करने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं। तो हम अगर डाउन साइड की ट्रेड ले रहे हैं तो हमें उसमें कॉशियस होना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से आप ये देख सकते हैं ये जो ग्रीन कैंडल है ये स्ट्रॉन्ग है, तो, तो यहाँ पे बायर्स जो हैं एक्टिव हैं, वो इसको ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उससे हमें बच के रहना है। ओके, और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल Trading Lens को ऐसी और भी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.